नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल लास्ट एग्जाम Tricks पे, जिस पर आपको सबसे पहले स्टिक जानकारी है वो दे दी जाती है, ठीक है। तो अभी आपकी मांग फ़िलहाल यही चल रही है कि भी एग्ज़ाम पोस्टपोन होना चाहिए जून तक, ठीक है। और मांग ये मतलब बहुत दिन से उठाई जा रही है और आपको ये बताया गया था कि भाई जो आपके एग्ज़ाम को लेके भी पोस्टपोन किया जाएगा या नहीं किया जाएगा वो चीज़ आपको होली के बाद बताई जाएगी, ठीक है। होली के बाद मतलब ये है कि भाई एग्ज़ाम कमेटी को ये मतलब जो मामला है वो भेज दिया है, एग्ज़ाम कमेटी इसके ऊपर होली के बाद फैसला लेगी, ठीक है। तो क्या फैसला उस चीज़ का आया है, क्या एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा। एक तो देखो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जो आईसीएआई के मेंबर हैं उनका इसको लेके क्या कहना है, उन्होंने एक ट्वीट यहाँ पे किया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप ये अनुमान लगा सकते हो कि एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है धीरज खंडेलवाल, ठीक है। इन्होंने एक ट्वीट किया है इसको लेके कि भी आपका एग्ज़ाम का पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा एग्ज़ाम, ठीक है। तो वो यहाँ पे देख सकते हो आप, इन्होंने ये जो ट्वीट किया है ये 10 घंटे पहले, मतलब रात को इन्होंने ये ट्वीट किया था। Dear C A students, don't pay attention to any rumours and continue your focus over studies for May exam. मतलब ये है कि इन्होंने साफ साफ ये बोल दिया है कि भी एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन नहीं होगा, अपनी पढ़ाई पर आप ध्यान है वो रख सकते हो, ठीक है। और इसमें आप देखोगे तो सैकड़ों जो रिप्लाई इनको दिए गए हैं कि भी एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाना चाहिए, ये दिक्कत है वो दिक्कत है। स्टूडेंट ने अपनी मांग यहाँ पे रखी है, लेकिन किसी भी तरीके से आप ये मानो कि भी आपकी बात पर ध्यान है वो नहीं दिया जाएगा। इसी बात पे, इसी बात पे अगर हम बात करें तो आगे सीए अनुपम शर्मा है, इन्होंने इनका रिप्लाई दिया और बोला, sir I think nobody say that the exam will be postpone, however so many people including me request to ICAI with the reason that please postpone the exam. India is a democratic country and every citizen has the right to peacefully raise their uh, concern for the concerned authority. If you and the council have been proactive about member problems such as student issue, I think that the government has never taken decision against the interest of members. मतलब ये है कि भी इन्होंने ये बोला है कि भी आप जिस तरह जो मेंबर की जो मतलब दिक्कत है उनको आगे उठाते हो, उसी तरीके से अगर आप जो सीए स्टूडेंट है उनकी दिक्कत को भी आपको उठाना चाहिए, ठीक है। तो ये देखते हैं क्या होता है। बाकी देखो अभी अगर आप मानोगे तो 0% चांस इस चीज़ के हैं कि आपका एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा, मतलब कोई भी चांस नहीं है। इनकी बातों को देखते हुए ये लग रहा है कि भी कोई भी चांस इस चीज़ के नहीं है कि भी आपका एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा। तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान रखें।